हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 14 algebraic expression, algebraic formula, expansion of squares. तो ये पर्टिकुलर चैप्टर का आज हम लोग Lecture नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि हमने इसके पहले ऑलरेडी दो Lecture कंप्लीट किए हैं। इसमें जो भी हमने फॉर्मूलाज देखा वो a plus b the whole square, a minus b the whole square के फॉर्मूले को एक्सपांड किया था, उसके बेस पे प्रैक्टिस सेट सॉल्व किया। फिर हमने एक और फॉर्मूला देखा a plus b a minus b, जो कि होता है a square minus b square, वो भी फॉर्मूला सॉल्व करके उसके भी प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर ले। तो आज हमें दो टॉपिक पढ़ना है दोस्तों। टॉपिक का मेन जो नाम है वो है factorisation, actually factorisation of expression, algebraic expression बोल सकते हो। और उसमें आपका दो टॉपिक है, एक आपका टॉपिक है मोनोमियल का, दूसरा होता है बायनोमियल का, और उसके बेस पे एक एक प्रैक्टिस सेट है, यानी कि मोनोमियल के लिए एक प्रैक्टिस सेट है, बायनोमियल के लिए प्रैक्टिस सेट है। तो वो दोनों प्रैक्टिस सेट आज ही के दिन में कराने वाला हूं। तो हो सकता है वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाए, लेकिन आपको चिंता नहीं करना है, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों बहुत बेसिक चीजें, दोनों आपस में कनेक्टेड है। That's why आज दो दो प्रैक्टिस सेट में कराने वाला हूं। पहली बार हमारे मैथ्स के कोई Lecture में हम दो दो प्रैक्टिस सेट एक ही साथ कराने वाले हैं, तो ध्यान से देखिएगा, वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज का जो Lecture है इसी के साथ हमारा जो Lecture जो है वो आज खत्म हो जाएगा, चैप्टर जो है खत्म हो जाएगा। तो ध्यान से देखना ये चैप्टर का लास्ट वीडियो। ओके, तो सबसे पहले जैसा मैंने बोला कि जो टॉपिक का नाम है दोस्तों वो है फैक्टराइजेशन ऑफ Algebraic एक्सप्रेशन, ठीक है, फैक्टराइजेशन ऑफ Algebraic एक्सप्रेशन। अब देखो ये जो टॉपिक है ना फैक्टराइजेशन ऑफ Algebraic एक्सप्रेशन, इसमें नॉर्मली क्या होता है कि दो टाइप के एग्जांपल्स आपको एग्जाम में पूछेंगे। एक तो होता है आपका मोनोमियल, तो सबसे पहले मैं मोनोमियल बताऊंगा, दूसरा बायनोमियल होता है, यानी दो चीज, ठीक है ना। मोनोमियल का मतलब क्या होता है, सिंगल डिजिट। सिंगल डिजिट यानी कि अगर कोई भी एक नंबर है जैसे कि फाइव हो गया, ठीक है ना, तो ये हो गया मोनोमियल। उसके साथ में कोई अल्फाबेट ले लूं फाइव एक्स, तो ये भी मोनोमियल हो गया, फाइव एक्स वाई भी हो गया तो ये भी मोनोमियल हो गया। लेकिन अगर कुछ ऐसा नंबर लिख दूं मैं, that is five x square plus two x, अगर कुछ ऐसा हो गया तो यहाँ पे दो टर्म हो गए ना, यहाँ पे ए प्लस आ गया बीच में, यानी कि एक ये हो गया एक ये हो गया, तो इसको हम लोग बायनोमियल बोलते हैं। तो वो वाला भी देखने वाले हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बायनोमियल बताऊंगा, बायनोमियल को कैसे फैक्टराइज किया जाता है, और उसी के बेस पे हमारा जो प्रैक्टिस सेट है जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 52, वो मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर मोनोमियल को समझने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली ये मोनोमियल होता क्या है, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा ये मोनोमियल के बारे में। तो let's suppose I am taking one example here, जैसे कि ये 15 है, ठीक है ना, 15 मैंने एक नंबर ले लिया। अब सपोज आपका जो टॉपिक है वो है फैक्टराइजेशन। आपने बचपन में एलसीएम और एचसीएफ जरूर से निकाला होगा, ठीक है। तो हम उसको क्या करते हैं, फैक्टर्स निकालते हैं, यानी कि 15 को ऐसा कौन सा नंबर है जिसको मैं मल्टीप्लाई करूं तो 15 आएगा। तो सबसे पहले आप चेक करोगे 2 के टेबल से, मैंने आपको मेथड बताया था, आपने स्टार्टिंग के ही कुछ चैप्टर थे, सेकंड या थर्ड चैप्टर था मुझे याद नहीं है, लेकिन एचसीएफ एंड एलसीएम में जब पढ़ा रहा था, देख लेना जाके, बहुत पुराना वीडियो होगा वो, ठीक है ना, एकदम स्टार्टिंग में पाँच छह महीने पहले का मैंने पढ़ाया था। तो 15 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, कोई भी नंबर देखने का, पहले वन का टेबल तो सब में आता है, लेकिन टू का टेबल देखो, टू के टेबल में 15 आता है क्या, नहीं आता है। फिर थ्री के टेबल में, यस थ्री के टेबल में आता है, थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव करूंगा, three five are fifteen, three five are fifteen होता है, तो थ्री फाइव आर फिफ्टीन हो गया। लेकिन यहां पे आप देखोगे कि और ज्यादा मैं इसको छोटा बना सकता हूं क्या, और ज्यादा मैं फैक्टराइज कर सकता हूं क्या। थ्री किसके टेबल में जाता है और किसी के टेबल में नहीं जाता है, फाइव किसके टेबल में जाता है और किसी के टेबल में नहीं, यानी फिफ्टीन को मैं कैसे लिख सकता हूं, थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव लिख सकता हूं, करेक्ट है, लिख सकता हूं। वैसे ही अगर मैं ये 15 को लिख दूं इस तरह से, 15 टी स्क्वायर लिख दूं, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, 15 को मैं लिख सकता हूं थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव से, और टी स्क्वायर को मैं कैसे लिख सकता हूं, T multiply by T. T square का मतलब क्या होता है, टी मल्टीप्लाई बाय टी। वैसे समझ लो एक और मेरे पास कुछ कंडीशन आ गया, 15 है मेरे पास, ठीक है, 15 मल्टीप्लाई बाय एक्स स्क्वायर है, ठीक है, और वाई क्यूब है और ये जेड है। इसको मैं कैसे लिखूंगा, तो मैं 15 के लिए कैसे लिख सकता हूं, सबसे पहले नंबर पे फोकस करने का, नंबर क्या है 15, तो 15 को मैं लिख सकता हूं 3 मल्टीप्लाई बाय 5। एक्स स्क्वायर को कैसे लिख सकता हूं, x multiply by x, Y cube को कैसे लिख सकता हूं मैं, y multiply by y multiply by y, y cube होता है, और लास्ट में है z यानी मल्टीप्लाई बाय z। तो ये जो इतना लिखा ना मैंने, three multiply by five multiply by x multiply by x multiply by y multiply by y multiply by y multiply by z, ये जो है ना, ये 15 x square y cube z का क्या है, फैक्टर्स है। अब इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपके प्रैक्टिस सेट में दिए हैं, तो चलो उसको फैक्टराइज करते हैं, जो कि मुझे लगता है सबसे सिंपलेस्ट चीज है आपके पूरे मैथ्स में, सबसे सिंपलेस्ट चीज है, सब चीज दिया है, बस थोड़ा सा लॉजिक लगाना है आपको। नंबर को आपने एक बार मल्टीप्लाई करके लिख दिया, बाकी तो एक्स स्क्वायर रहे, क्यूब रहे, रेस टू टेन रहे, रेस टू फोर रहे, आप उसको लिख पाओगे, बस देख के लिखना है, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई डाल के, कितना सिंपल है, ठीक है। तो चलो प्रैक्टिस सेट की तरफ चलते हैं, सीधा सीधा मैं हेडिंग डालता हूं हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 52। ओके, तो सबसे पहले मैं इसको मिटा देता हूं, ये हमारा पहला टॉपिक था मोनोमियल का, ठीक है। और अब हम लोग पढ़ते हैं हमारा पहला practice set of this monomial का फैक्टराइजेशन का, ठीक है ना। हेडिंग डाल देता हूं, ठीक है ना, हमेशा हम लोग हेडिंग डालते हैं with the help of red marker, तो चलो रेड मार्कर से डाल देते हैं। क्या है, प्रैक्टिस सेट नंबर कितना है, 52, 52 हम लोग पढ़ने वाले हैं, और 53 भी आज ही पढ़ेंगे क्योंकि बहुत छोटे छोटे हैं और बहुत इजी भी है, तो आराम से आप लोग सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो 52 जो है आपका प्रैक्टिस सेट, इसको हम लोग सबसे पहले आपके लिए कराएंगे। ओके, तो 52 में पहला क्वेश्चन क्या है आप देखोगे तो अगेन वही क्वेश्चन है, that is factorise the following. Factorise करना है आपको फॉलोइंग। तो यहां पे सबसे पहला जो दिया हुआ है, ठीक है ना, फैक्टराइज करने के लिए डायरेक्ट मैं फर्स्ट वन ऐसे ही कराता हूं। तो पहला जो एग्जांपल दिया है आप देखोगे प्रैक्टिस सेट 52 में, जो कि है 201 a cube b square, a cube b square, ये आपका नंबर दिया हुआ है, मतलब ये आपको बायोनोमी मोनोमियल्स दिए हुए हैं, इसको आपको फैक्टराइज करके लिखना है। तो सबसे पहले मैंने क्या बोला, नंबर को फैक्टराइज करो। अब सोचो यार 201 कौन से टेबल में आता है, तो जैसा मैंने बोला था कि सोचने वाली बात यह है कि 2 से सबसे पहले देखने का, ये 2 से डिवाइड होगा क्या, लास्ट में 1 है तो 2 के टेबल में तो जाएगा नहीं, क्योंकि 2 के टेबल में वही जाता है जिसके लास्ट में 2 4 6 8 और 0 आता है। लॉजिक सी बात है, ठीक है ना, लॉजिकल चीज है। उसके बाद क्या आता है, 3 आता है, तो 3 से ये डिवाइड होता है क्या, करके देख लो साइड में, 201 को 3 से डिवाइड करके देखो, 3 सिक्स एटीन होता है, माइनस टू बचा ट्वेंटी वन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो आ गया देखो डिवाइड हो गया, जीरो बच गया, यानी कि थ्री को जब मैंने सिक्सटी सेवन से मल्टीप्लाई किया तो मुझे क्या मिला, दो सौ एक मिला। थ्री को मैंने जब सिक्सटी सेवन से मल्टीप्लाई किया तो मुझे क्या मिला, दो सौ एक मिला। अब उसके बाद मैं क्या करूंगा दोस्तों, यहाँ पे आप देखो सिक्सटी सेवन को और किसी से डिवाइड कर सकता हूं मैं, सिक्सटी सेवन और छोटा हो सकता है क्या, किसी के टेबल में आता है क्या सिक्सटी सेवन, सोचो देखो थ्री से तो होगा नहीं, थ्री टू जा सिक्स नहीं होगा, उसके बाद फोर, फोर के टेबल में नहीं जाएगा, फाइव, फाइव के टेबल में तो जाएगा नहीं क्योंकि लास्ट में फाइव होना चाहिए तो जीरो होना चाहिए। मतलब आप इमेजिन जब करोगे, और मुझे जहां तक लगता है, जहां तक हम लोग को, इसलिए मैं बोलता हूँ टेबल याद रखो बीस तक के, तो आप इमेजिन करो कोई भी बीस तक के टेबल सोच लो, उसके टेबल में ये बिल्कुल नहीं आता, यानी कि आपको यहीं पे स्टॉप कर देना है। यानी दो सौ एक का जो फैक्टर आएगा वो हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी सेवन, और कुछ छोटा नहीं हो सकता। अब उसके बाद अल्फाबेट पे जाओ, अल्फाबेट क्या है, ए क्यूब, तो ए क्यूब को मैं कैसे लिख सकता हूं, A multiply by A multiply by A, A cube है ना, तीन बार लिख दिया, A multiply by A multiply by A. B square को कैसे लिख सकता हूं, बी मल्टीप्लाई बाय बी, खत्म हो गया, यही है आपका आंसर। चुटकी बजाते ही आंसर आ गया दोस्तों। तो आप ही बताओ दोस्तों कितना ज़्यादा सिंपल है, कितना इससे हम लोग हम लोग अपने लैंग्वेज में जब हम लोग छोटे थे तो हमारे सर हमको बोलते थे यार यार बिल्कुल नल्ला है ये, तो मैं भी वही बोलूंगा एकदम नल्ला है, एकदम चिंदी है यार, बिल्कुल सॉल्व कर पाओगे आप लोग। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, example number two of this practice set number fifty one. आज मैं पूरा करा दूंगा, टेंशन मत लेना, हर एक एग्जाम्पल मैं करा दूंगा और ऐसे ही एग्जाम्पल्स आपको अपने इंटरनेट पे या फिर बहुत सारी जगह मिल जाएंगी, तो उसको लेके आप प्रैक्टिस करो। सेकंड एग्जाम्पल यहाँ पे मैं कराऊंगा जो कि है thirteen multiply by seven, sorry thirteen multiply by seven नहीं, माफ कीजिएगा, ठीक है। सेकंड एग्जाम्पल जो है आपका आ, कितना होता है, एक मिनट, हाँ ओके, सेकंड एग्जाम्पल इस प्रकार है 91, ठीक है, 91 एक्स, ओके, एक्स वाई और टी स्क्वायर, ठीक है, सॉरी एक्स वाई और टी स्क्वायर, ये आपका सेकंड एग्जाम्पल दिया हुआ है, ठीक है। तो सेकंड एग्जाम्पल आप जब देखोगे, इसको सॉल्व करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आप देखोगे। अब सबसे पहली बात, मैंने जैसा हमेशा बोला कि आपको नंबर देखना है कि नंबर को मैं कैसे फैक्टराइज कर सकता हूं। नाइंटी वन किसके टेबल में आएगा, तो सोचो यार टू के टेबल में नहीं, थ्री के टेबल में थ्री थ्री नाइन वन नहीं आएगा, फोर के टेबल में नहीं, फाइव आएगा ही नहीं, सिक्स नहीं आएगा, सेवन के टेबल में देखो नाइनटी वन करके देखो, मुझे लगता है ये सेवन के टेबल में जाएगा, सेवन वन जा सेवन, टू बचा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, यानी सेवन को जब थर्टीन से मल्टीप्लाई किया, सेवन को जब थर्टीन से मल्टीप्लाई किया तो नाइनटी वन आ गया। अब ना तो सेवन किसी के टेबल में जाएगा, ना तो थर्टीन किसी के टेबल में आएगा, मतलब ये 91 का फैक्टर आ गया सेवन मल्टीप्लाई बाय थर्टीन, ठीक है। एक्स को मैं कैसे लिख सकता हूं, सीधा सीधा एक्स, वाई को कैसे लिख सकता हूं, मल्टीप्लाई बाय वाई, और टी स्क्वायर को मैं लिख सकता हूं टी मल्टीप्लाई बाय टी। आ गया आंसर, बस और कुछ नहीं करना है हम लोग को यहाँ पे, ठीक है। This is your final answer, clear दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं एक और एग्जाम्पल की तरफ, ठीक है। लास्ट एग्जाम्पल, लास्ट नहीं मतलब थर्ड एग्जाम्पल है, और फोर्थ एग्जाम्पल मैं आपको होमवर्क दूंगा क्योंकि बहुत छोटा है, वो आप कर पाओगे। तो थर्ड एग्जाम्पल जो है आपका वो दिया हुआ है, ठीक है, that is twenty four, twenty four A square B square, twenty four A square B square. अरे यार क्या दे दिया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर आ गया, डर गए? बिल्कुल नहीं डरना है, और आपको पता होगा कि बहुत ईजी है, इसको आप चुटकी बजाते ही सॉल्व करोगे। सबसे पहले ट्वेंटी फोर को कैसे लिख सकते हो आप, ट्वेंटी फोर को टू के टेबल में ट्वेंटी फोर जाएगा, यस we know that कि टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करूंगा तो ट्वेंटी फोर आता है, लेकिन यहाँ पे खत्म नहीं हुआ। मैं हमेशा बोलता हूँ दोस्तों ये चीज याद रखना, अगर वो वापस से डिवाइड होता है यानी और किसी के टेबल में आता है तो वो भी लिखना होता है। तो ये जो ट्वेल्व है ना, ट्वेल्व को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ये टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व तो ट्वेंटी फोर आ गया, लेकिन ये जो ट्वेल्व था उसको मैं लिख सकता हूँ टू मल्टीप्लाई बाय सिक्स। ये सिक्स को कैसे लिख सकता हूँ मैं, फिर से टू मल्टीप्लाई बाय थ्री। अब हो गया ये पूरा फैक्टर, यानी two multiply by two multiply by two multiply by three, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। देखो ट्वेंटी फोर आ गया, ये हो गया उसके फैक्टर्स। और ए स्क्वायर को कैसे लिख सकता हूं मैं, a multiply by a, b square को कैसे लिख सकता हूं, b multiply by b, and this is your final answer of this twenty four a square b square. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो यही था दोस्तों हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 52। चौथा एग्जांपल जो है इसका वो मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, एक ही एग्जांपल होमवर्क है, बाकी आपने खुद से आप थोड़ा एग्जांपल्स को ढूंढो, इंटरनेट पे मिल जाएंगे आपको, बहुत सारे बुक्स अवेलेबल होते हैं वहां पे मिल जाएंगे, प्रॉब्लम सेट में मिल जाएंगे, वहां से ढूंढो, निकालो और प्रैक्टिस करो। ये प्रैक्टिस करना आप लोग के हाथ में है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा मार्क्स मिलेगा, ठीक है। अब चलता हूं मैं सीधा अगले टॉपिक की तरफ, जो कि मैं आपको बोला था कि आज मैं दो टॉपिक कराने वाला हूं। तो हमने जो पढ़ा, ये जो प्रैक्टिस सेट पढ़ा वो फैक्टराइजेशन के ऊपर था, लेकिन किसके ऊपर था, मोनोमियल, यानी कि एक ही एग्जांपल, एक ही टर्म रहेगा, एक ही टर्म रहेगा। लेकिन अभी हम लोग को पढ़ना है बाइनोमियल के फैक्टर्स। तो बाइनोमियल फैक्टर्स के हम लोग उसको समझने की कोशिश करेंगे और उसी के बेस पे एक और प्रैक्टिस सेट है हमारा 53 नंबर का, उसको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये समझ लो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो ध्यान से देखिएगा अगला टॉपिक भी। तो जैसे मैंने बोला कि आपने मोनोमियल पढ़ा, तो अभी अगला जो टॉपिक है वो है हमारा binomial, binomial expression, binomial expression factorization, ठीक है ना। हेडिंग डाल देता हूं अच्छे से, बाइनोमियल एक्सप्रेशन फैक्टराइजेशन। अब यहां पे हम लोग को फैक्टराइजेशन ये समझना है, जैसे कि हमने देखा कि अब भी मोनोमियल में सिर्फ एक ही टर्म होता था, लेकिन यहां पे दो टर्म आएंगे। लेट्स सपोज मैं एग्जांपल के तौर पे बताता हूं यहां पे कि समझ लो मेरे पास है एट एक्स स्क्वायर, ठीक है, एट एक्स स्क्वायर, एट नहीं लेता हूं, चलो फोर ले लेता हूं, ठीक है ना, फोर एक्स स्क्वायर प्लस यहां पे मैं ले लेता हूं नाइन वाई स्क्वायर, ठीक है ना। अब ये मेरा क्या आ गया, यहां पे आप देखोगे तो दो दो टर्म हो गया, एक ये टर्म हो गया, एक ये टर्म हो गया। ये दो टर्म होने के वजह से ही इसको बायनोमियल कहा जाता है। और इसको फैक्टराइजेशन कैसे करना है, इसका फैक्टराइजेशन होता है दोस्तों एक फॉर्मूला से। कभी भी याद रखना कि समथिंग का स्क्वायर प्लस समथिंग का स्क्वायर दिया है अगर आपको, ठीक है ना, और इधर पे प्लस नहीं लेता हूं मैं, इधर पे माइनस लेता हूं, खासकर माइनस वाले ही एग्जांपल्स आपको देखने मिलेंगे, क्योंकि एक फॉर्मूला बनता है a square minus b square is equal to a plus b a minus b. ये आपने अभी अभी देखा था, यानी कि जो लेक्चर नंबर टू था इसके जस्ट पहले का लेक्चर, उसमें यही तो एक्सपांड किया था हमने कि a plus b a minus b का वैल्यू क्या होता है, a square minus b square होता है। इस बार उल्टा है, इस बार आपको a square minus b square के फॉर्म में दिया रहेगा, आप उसको उसका एक्सपांड करके a plus b a minus b के फॉर्म में लिखना होता है। और इसी तरह से हम लोग बाइनोमियल एक्सप्रेशन को एक्सपांड करते हैं। जैसे कि ये four x square minus nine x square, तो ये फोर को मैं कैसे लिख सकता हूं, फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का, और x का स्क्वायर x होता है, यानी 2x का अगर मैं पूरा स्क्वायर करूंगा, 2x का पूरा स्क्वायर करूंगा तो ये 4x square automatically आ जाएगा, ठीक है। ये पहला स्टेप, बीच में माइनस, और ये 9 जो है आपका कौन सा, ये वाला 9, इसको मैं 9 किसका स्क्वायर होता है, 3 का, यानी 3y का अगर मैं पूरे का स्क्वायर कर दूंगा तो 9y square आएगा। तो ये मेरे लिए a हो गया, ये मेरे लिए b हो गया। A क्या है मेरे लिए 2x। अब इसका एक्सपांशन क्या है, फॉर्मूला अभी अभी देखा ना, मिटा दिया मैंने, a square minus b square का वैल्यू कैसे लिख सकते हैं, a प्लस बी लिख दो और एक बार a माइनस बी लिख दो। तो यहाँ पे a क्या है मेरे लिए 2x, तो 2x प्लस बी मेरे लिए क्या हो जाएगा 3y, तो 2x प्लस 3y और एक बार 2x माइनस 3y आ गया आंसर। यही होता है आपका एक्सपांशन। इसी तरह से हम लोग फैक्टर्स निकालते हैं बाइनोमियल्स का। तो चलते हैं सीधा प्रैक्टिस सेट की तरफ। आपके प्रैक्टिस सेट के एग्जाम्पल बहुत ही बेहतरीन दिए हुए हैं। तो total there are ten examples, but don't worry, आपको सिर्फ मैं चार कराऊंगा, बाकी के छह एग्जाम्पल्स मैं आपको होमवर्क देने वाला हूं। तो ध्यान से देखो आज का ये आखिरी प्रैक्टिस सेट और इस चैप्टर का भी आखिरी प्रैक्टिस सेट, और इसी के साथ हमारा चैप्टर जो है खत्म हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 53। बहुत ही मजेदार प्रैक्टिस सेट है और बहुत ज्यादा ईजी मैं मानता हूं इसको, क्योंकि इतना आप टैलेंटेड हो, इतना हम लोग अच्छे से करा रहे हैं आपके लिए, आप बस प्रैक्टिस कर लोगे तो definitely you will score very very good marks, इतना अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाओगे, इतनी मेरी गारंटी है, ठीक है। तो आ, मैंने क्या बोला, प्रैक्टिस सेट है हमारा, प्रैक्टिस सेट नंबर 53, ठीक है ना, प्रैक्टिस सेट नंबर 53 है इस चैप्टर का आखिरी प्रैक्टिस सेट। क्वेश्चन एक ही टाइप का पूछा है जो कि है आपको यहाँ पे आप देखोगे फैक्टराइज द फॉलोइंग, ठीक है ना, एक ही टाइप के क्वेश्चन है, फैक्टराइज करना है आपको, ठीक है। तो चलो फैक्टराइज कर देते हैं, फैक्टराइज द फॉलोइंग, ठीक है ना। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग सॉल्व करना इसको। तो दैट इज नंबर वन, सबसे पहला आप देखोगे यहाँ पे, इसको मैं सॉल्व करने की कोशिश करता हूं आपके लिए। क्वेश्चन नंबर वन आप देखोगे तो आपका एक क्वेश्चन दिया हुआ है p square minus q square का, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर वन जो है p square minus q square, इसको कैसे सॉल्व करोगे, फैक्टराइज करना है ना, तो कैसे फैक्टराइज करोगे, बायनोमियल है अगेन, तो ये p square minus q square, तो यहां पे आप जब लिखोगे इसको p square minus q square, तो सीधा सीधा आपको दिख रहा है कि p जो है मेरा a रहेगा, q मेरा जो रहेगा b रहेगा। फॉर्मूला वी नो दैट, एक फॉर्मूला ऐसा लिख देने का ताकि आपको इंप्रेशन अच्छा लगेगा, जो भी चेक करने वाला रहेगा वो बोलेगा अरे वाह तूने फॉर्मूला लिखा, चल तेरे को मैं आधा मार्क्स एक्स्ट्रा दूंगा। मतलब एक्स्ट्रा मार्क्स मतलब अगर आपके मार्क्स कट रहे होंगे तो ही एक्स्ट्रा देंगे, फुल मार्क्स मिलेंगे तो फुल ही मिलेगा ऑब्वियसली। तो यहाँ पे इंप्रेशन क्रिएट करने के लिए आप फॉर्मूला लिख सकते हो। वी नो दैट कि a square minus b square जो होता है वो होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, ऐसा आप लिख दोगे तो बहुत ही अच्छा इंप्रेशन क्रिएट होगा। अब यहाँ पे ए मेरे लिए क्या है, पी है, तो यानी a square minus b square का अगर मुझे एक्सपांशन लिखना है तो a plus b a minus b लिखूंगा। ए मेरे लिए क्या है, पी, और बी मेरे लिए क्या है, क्यू, यानी कि पी प्लस क्यू और एक बार हो जाएगा पी माइनस क्यू, और यही आपका आंसर। कितना सिंपल है, देखो यार कितना सिंपल तरीके से हमने आंसर निकाल दिया। तो ये p square minus q square का जो फैक्टराइजेशन का एक्सपांशन आएगा वो हो जाएगा p plus q, p minus q. Simple है दोस्तों, क्लियर है। अब चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ। ये पहला एग्जाम्पल था, सेकंड एग्जाम्पल भी आपको करा देता हूं जो कि बहुत ही मजेदार है, और मैं वही कोशिश कर रहा हूं, मैं सोच रहा हूं दोस्तों कि यार आ, कितना इजी चीज है और बच्चे लोग जो है जो फालतू का डर जाते हैं। जैसे कि मैं आपको एक लॉजिक बताऊंगा कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो बोलते हैं मैथ्स हार्ड होता है। ये बहुत जेन्युइन क्वेश्चन है और मैथ्स से डरते हैं वो लोग। क्यों डरते हो दोस्तों आप लोग? क्योंकि आपको कोई सही से पढ़ाने वाला नहीं है, क्योंकि आपको सही से टेक्निक कोई बताने वाला नहीं है, सही मेथड बताने वाला नहीं है। लेकिन दोस्तों हम यहाँ पे मेहनत करके आपसे जब से लॉकडाउन हुआ है तब से आपके लिए पढ़ा रहे हैं दोस्तों, मेहनत करके आज हम लोग 53 पे पहुंच गए प्रैक्टिस सेट, दो प्रैक्टिस सेट और बचा है 54, 55, 56 आई गेस, और पूरा का आपका मैथ्स का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो सोचो हमने आपके लिए कितना मेहनत किया है, तो ये मेहनत को वेस्ट मत होने दीजिएगा। हमने आपके लिए इतना मेहनत करके वीडियोस बनाए, तो आप वीडियोस को प्यार दो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस देखो, बार बार देखो वीडियोस को, ताकि आप लोग जब उसको देखोगे ना दोस्तों आपका कंसेप्ट बार बार स्ट्रांग होता रहेगा। तो कंसेप्ट स्ट्रांग करो और शेयर करो मैक्सिमम पीपल तक, जो बच्चे नीड में हैं, जिनको पता ही नहीं है यार ऐसे सॉल्व होता है, इतना ईजी चीज है, उन तक पहुंचाओ। ये पहुंचाना आपका काम है दोस्तों। तो बहुत रिक्वेस्ट है आपसे, वीडियो को पसंद करना, देखना अच्छे से और उसको शेयर करना। ओके, तो चलते हैं हमारे फैक्टर फैक्टराइजेशन के सेकंड क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन आपने देख लिया p plus q p minus q का। सेकंड क्वेश्चन इस प्रकार है, four x square minus twenty five y square. तो four x square minus twenty five y square, इसको अगर हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, बहुत सिंपल है। सबसे पहले आपको a square minus b square के फॉर्म में बनाना पड़ेगा। आप देख सकते हो ना, ये ये समथिंग स्क्वायर है, समथिंग स्क्वायर है, यानी a square minus b square का फॉर्मूला बनेगा। लेकिन पहले फॉर्मूला बनाने के लिए ये फोर जो है, जो भी नंबर्स दिए होते हैं ना यहाँ पे, उसको देखना होता है कि वो किसके स्क्वायर है। तो ये फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का। तो ये टू एक्स का पूरा स्क्वायर हो गया, यानी कि ये ए का स्क्वायर बन गया, बीच में माइनस है, माइनस आ जाएगा। 25 को मैं कैसे लिख सकता हूँ, 25 किसका स्क्वायर होता है, 5 का, तो 5 और ये y है तो 5y का ये पूरे का स्क्वायर। तो ये हो गया दोस्तों, ये a, ये हो गया b, तभी तो होगा ये a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है। वी नो द फॉर्मूला, एक स्टेटमेंट आप लिख दोगे तो अच्छा रहता है फॉर्मूला वाला। वी नो दैट कि a square minus b square जो होता है वो a प्लस बी होता है और a माइनस बी होता है, करेक्ट है, यही होता है आपका फॉर्मूला। तो a plus b a minus b करने के लिए तो a आपको पता है क्या है, 2x है, तो 2x प्लस बी कितना है आपका 5y, तो 2x प्लस 5y, अब उसी का उल्टा लिख दो 2x माइनस फाइव वाई, तो एक बार जो प्लस होता है वो एक बार माइनस होता है, तो two x plus five y, two x minus five y, and this is your final answer of this expansion four x square minus twenty five y square. कितना सिंपल है यार, आप ही बताओ यार दोस्तों, बहुत ईजी है। उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये चीज समझ में आ रहा होगा। और दो एग्जाम्पल कराऊंगा, थर्ड एंड फोर्थ, बाकी आपके लिए होमवर्क दूंगा। तो चलते हैं तीसरे एग्जाम्पल की तरफ। बहुत ही मजेदार सेशन चल रहा है दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये सेशन बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहा होगा एंड पसंद भी आ रहा होगा। तो चलते हैं थर्ड एग्जाम्पल, क्या बोला है हमारा तीसरा एग्जाम्पल, चलो देख लेते हैं यहाँ पे। Okay, that is example number three, ठीक है। थर्ड एग्जांपल आप देखोगे अगर ध्यान से तो वो है वाई स्क्वायर माइनस फोर, ठीक है। अब वाई स्क्वायर माइनस फोर आप देखोगे, ये हो गया क्वेश्चन हमारा। अब इसको सॉल्व कैसे करना है, तो आपको क्या चाहिए, अगर ये a square minus b square के फॉर्मूले में चाहिए तो ये ए स्क्वायर तो दिख रहा है, लेकिन माइनस यहाँ पे स्क्वायर किधर है, स्क्वायर है ही नहीं, तो आप स्क्वायर बना सकते हो ना कैसे। वी नो दैट कि y का तो चलो वाई स्क्वायर हो गया, लेकिन ये माइनस ये फोर जो है वो किसी का स्क्वायर है ना, किसका स्क्वायर होता है फोर, टू का स्क्वायर फोर होता है, ये आपको पता होना चाहिए। छोटी छोटी चीजें आपको पता रहेगी तो डेफिनेटली आप कर पाओगे। इसके लिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि आपको एटलीस्ट स्क्वायर जो है वो टेन से लेकर ट्वेंटी तक आपको कम से कम याद होना चाहिए, क्यूब याद होना चाहिए, टेबल याद होना चाहिए, इसके लिए मैं हमेशा बोलता हूँ। तो फोर का स्क्वायर कैसे लिख सकता हूँ मैं, सॉरी फोर का नहीं, फोर किसका स्क्वायर है, टू का स्क्वायर है, तो ये हो गया ना, ये ए ये बी, तो ये ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो फॉर्मूला है हमारे पास, क्या फॉर्मूला है, we know that a square minus b square is equal to a plus b और ए माइनस बी। ए क्या है मेरे लिए वाई प्लस बी मेरे लिए क्या है टू, तो वाई प्लस टू और वाई माइनस टू, हो गया आंसर खत्म। यार कितना सिंपल है, इससे सिंपल होगा कुछ नहीं होगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि ये भी एग्जांपल आपको समझ में आ गया रहेगा। एंड एक और एग्जांपल, आज आखिरी एग्जांपल है जो कि अलग टाइप का है, अपॉन में कुछ होता है ना, रेशियो में, ठीक है ना, फ्रैक्शन में, तो वो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो फोर्थ एग्जांपल आपको सिखा देते हैं, फिर बाकी के रिमेनिंग एग्जांपल्स जो है वो आप लोग कर पाओगे, इतनी मेरी गारंटी है, ठीक है। तो वो होमवर्क के तौर पे ले लेना। तो चलो चौथा एग्जाम्पल भी आपको मैं सिखा देता हूं। फोर्थ एग्जाम्पल इस प्रकार है, p square minus one upon twenty five. तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करोगे, ये ए स्क्वायर तो डायरेक्टली दिया हुआ है, यानी कि पी का जो स्क्वायर है वो डायरेक्टली दिया हुआ है। अब बीच में माइनस है, डाल दिया माइनस। अब वन अपॉन ट्वेंटी फाइव को कैसे लिख सकते हो आप, ट्वेंटी फाइव किसका स्क्वायर होता है, ऊपर तो वन रहेगा, कोई डाउट ही नहीं है, ऊपर वन का स्क्वायर वन ही होता है ना, तो वन तो रहेगा, लेकिन ये ट्वेंटी फाइव का किसका स्क्वायर है, फाइव का स्क्वायर है, यानी कि वन अपॉन फाइव को अगर मैं पूरे को स्क्वायर कर दूं तो पी का पूरे का स्क्वायर मतलब पी स्क्वायर ही रहेगा, बीच में माइनस है माइनस है, लेकिन ये वन अपॉन फाइव का अगर मैं पूरे का स्क्वायर करूंगा तो वन स्क्वायर वन ही होगा और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, यानी कि घूम फिर के यही आएगा, करेक्ट है। अब ये दिखने लगा है ये ए स्क्वायर जैसा और ये दिखने लगा है बी स्क्वायर जैसा। तो हमारा फॉर्मूला है हमारे पास, we know that, क्या फॉर्मूला है हमारे पास, a square minus b square जो होता है वो ए प्लस बी होता है और ए माइनस बी होता है। ये फॉर्मूला है हमारे पास, डाल देते हैं वैल्यू तो हो जाएगा हमारा दैट इज ए मेरे लिए क्या है, ए क्या है मेरे लिए, ए मेरे लिए पी है, तो p plus one upon five ये हो गया ए प्लस बी, और ए माइनस बी यानी p minus one upon five, तो p minus one upon five, this is your answer final. तो p plus one upon five, p minus one upon five, ये आपका फाइनल आंसर था p square minus one upon twenty five का। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो रिमेनिंग जो एग्जाम्पल है starting from fifth example, fifth six seven eight nine ten, छह एग्जाम्पल मैं आप लोगों को होमवर्क दे रहा हूं इस प्रैक्टिस सेट का, और इसी के साथ डिक्लेयर करता हूं कि हमारा ये जो प्रैक्टिस सेट है वो खत्म होता है, और इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है algebraic formula expansion of squares, ये होता है फाइनली कंप्लीट। तो जल्द आएंगे आपके सामने एक और नया बेहतरीन मैथ्स का Lecture video लेके, और उसमें एक और बेहतरीन आपका जो चैप्टर बचा हुआ है फिफ्टींथ चैप्टर जो है उसकी भी शुरुआत कर देंगे एंड उसको भी जल्द से जल्द खत्म कर देंगे एंड कोशिश करेंगे जल्द से जल्द आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो जाए। तो बस आपके हाथ में यही रहेगा, ज्यादा से ज्यादा पढ़ो, वीडियोस दोबारा देखो, बार बार देखो, प्रैक्टिस बार बार करो, ताकि आप लोग मैथ्स में इतने स्ट्रांग हो जाओ ना, सौ में से सौ मार्क्स का अगर पेपर होगा तो आप निकाल पाओगे, इतनी गारंटी लेता हूं मैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे उम्मीद करता हूं कि आपको ये हमारा आज का Lecture video एंड ये चैप्टर आपको पसंद आया होगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम फ्रेंड्स तक शेयर करो। मैं चाहता हूं दोस्तों कि ये जो मुहिम हमने छेड़ा है कि free of cost quality education हम दे पा रहे हैं, तो आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है, हमें हेल्प की जरूरत है, तो फटाफट से शेयर करो मैक्सिमम पीपल तक।
एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.